चलिए तो बात करने वाले हैं आरती इंडस्ट्री के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि डीमर्जर की खबरें लगातार इस कंपनी के अंदर चल रही थी, तो आखिरकार हम लोग को फाइनली अप्रूवल मिलता हुआ नजर आ रहा है और एक फार्मा यूनिट इस कंपनी से अब अलग होती हुई नजर आ रही है। तो इसका क्या इफेक्ट हमें कंपनी के स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकता है और उस नई कंपनी के कितने शेयर हमें मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपके पास में चार शेयर आरती इंडस्ट्री के हैं तो आपको उस नई कंपनी का एक शेयर मिलने वाला है। दोस्तों, पूरी खबर क्या है सही तरीके से एनालिसिस कर लेते हैं। बताना चाहूँगा कि आरती इंडस्ट्री के जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं तो उनकी तरफ से फाइनल अप्रूवल हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है डीमर्जर के रिगार्डिंग। तो अब जो आरती फार्मा लैब्स है वो आरती इंडस्ट्री से अलग होती हुई नजर आएगी। तो देखिए, इसका पॉजिटिव इंपैक्ट हमें आरती इंडस्ट्री के शेयर के अंदर भी देखने को मिलेगा नई कंपनी के। जैसे कि मैंने आपको बताया कि चार शेयर अगर आपके पास में आरती इंडस्ट्री के हैं तो उस नई कंपनी का एक शेयर आपको देखने को मिलने वाला है। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छी खासी कंपनी मानी जाती है। अब अगर कोई एक अच्छी कंपनी है और उस अच्छी कंपनी से कोई दूसरी यूनिट हमें अलग होती हुई नजर आती है तो कहीं ना कहीं कंपनी चाहती है कि बिजनेस के अंदर और भी ज़्यादा ग्रोथ हमें यहाँ पे देखने को मिले। ओवरऑल देखा जाए तो आरती इंडस्ट्री के बिजनेस के अंदर पहले से ही काफ़ी ग्रोथ हो चुकी है, देखिए, जिसकी वजह से लगातार शेयर के अंदर भी हम लोग को अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला है। अब देखिए, उम्मीद यही करके चल सकते हैं कि कहीं ना कहीं अच्छा खासा रुझान हमें इस नई कंपनी के अंदर भी देखने को मिले। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि जिस तरीके से आरती इंडस्ट्री के अंदर डीमर्जर की खबरें इस समय देखने को मिल रही हैं और इन्होंने यहाँ पे बताया कि चार शेयर के बदले एक शेयर अब उस नई कंपनी का मिलने वाला है। तो यहाँ पे अभी इसके रिगार्डिंग हम लोग को कोई डेट नहीं देखने को मिल रही कि कब ये देखने को मिलेगा, तो ये जल्द ही आपको यहाँ पे अनाउंसमेंट करते हुए नजर आएंगे। हाँ, ये बात ज़रूर है कि अभी फ़िलहाल की डेट में जो अप्रूवल मिलता हुआ नज़र आ रहा है, तो ओवरऑल क्या है कि अब रास्ते साफ़ हो चुके हैं कंपनी के लिए कि इस डीमर्जर के साथ में इंडिया के अंदर तो स्थिति मजबूत होती हुई नज़र आएगी। साथ में जो कंपनी का मेन फोकस इस समय दिखाई दे रहा है वो वर्ल्ड के अंदर है। तो विदेशों के अंदर जिस तरीके से लगातार फार्मा सेक्टर के अंदर हम लोग को यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, तो और भी ज़्यादा हमें इसके अंदर विस्तार देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल क्या है कि पॉजिटिव इंपैक्ट ही हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल सकता है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि डीमर्जर के लिए जो एनसीएलटी होती है उससे भी अप्रूवल लेना आवश्यक होता है। साथ ही में बीएसई के माध्यम से भी हम लोग को यहाँ पे अप्रूवल देखने को मिलता है और सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज बोर्ड से भी यहाँ पे अप्रूवल लेना ज़रूरी होता है। तो अभी क्या है कि ये प्रक्रिया चल रही है, तो ओवरऑल जब इनसे हम लोग को यहाँ पे अप्रूवल मिलता हुआ नजर आएगा तो ये सारी स्टेजेस हम लोग को यहाँ पे कंप्लीट होती हुई नजर आएंगी। देखिए, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो नई कंपनी यहाँ पे हम लोग को देखने को मिलेगी आरती फार्मा लैब्स, तो अगर इसके योगदान की बात करते हैं जो कि आरती इंडस्ट्री के अंदर ये देते हुए नजर आ रहे हैं, तो ओवरऑल अगर टोटल रेवेन्यू की बात करते हैं तो जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे लगभग उन्नीस दशमलव आठ परसेंट के आसपास यहाँ पे कंट्रीब्यूट करते हुए नजर आ रहे हैं। इसी तरीके से अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस की भी बात करते हैं तो लगभग अठारह दशमलव चार परसेंट का योगदान ये कंपनी देती हुई नजर आई है। अब देखिए, मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि दोनों ही कंपनियों के लिए जो पब्लिक और प्रमोटर्स की हिस्सेदारी रहेगी वो हम लोग को इक्वल देखने को मिलेगी, तो उसके अंदर कोई चेंज नहीं देखने को मिल रहा है। अभी अगर हाल फिलहाल की बात करते हैं तो जो कि आरती इंडस्ट्री के अंदर प्रमोटर्स की स्थिति है लगभग चवालीस दशमलव नौ जीरो परसेंट के आसपास निकल के आ रही है। और अगर रिटेल इन्वेस्टर्स की बात करते हैं, पब्लिक शेयर होल्डर्स की बात करते हैं, तो लगभग पचपन दशमलव एक परसेंट के आसपास निकल के आ रही है। देखिए, जिस तरीके से ये न्यूज़ निकल के आई तो कहीं ना कहीं ओवरऑल पॉजिटिव मोमेंटम हमें शेयर के अंदर भी देखने को मिला है। तो जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन हमें आरती इंडस्ट्री का देखने को मिला, उसके अंदर हल्की तेज़ी आपको दिखाई दी है। तो देखने वाली बात होगी कि आज किस तरीके का एक्शन इस स्टॉक के अंदर आपको देखने को मिल सकता है। ओवरऑल बताना चाहूँगा कि अगर पिछले एक साल की बात करते हैं तो लगभग अठासी परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न आपको इसके अंदर बनते हुए नजर आए हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। चैनल पर फर्स्ट टाइम अगर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.